हेलो फ्रेंड्स, कई व्यूअर्स के बार बार रिक्वेस्ट आ रहे थे कि एक detailed review Avimee herbal Keshpallav oil के ऊपर वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि ये काफ़ी ट्रेंडिंग में, काफ़ी चर्चा में है एंड बार बार रिक्वेस्ट आ रहे थे कि क्या ये hair oil को लगाने से वाकई hair fall कंट्रोल होता है, क्या avimee herbal hair oil को लगाने से हेयर रीग्रो हो सकता है, क्या ये गंजापन को दूर कर सकता है, या फिर यूँ कहें क्या ये जेनेटिक hair loss मीन्स जो डीएचटी हार्मोन की वजह से हेयर थिनिंग प्रोसेस होता है, क्या ये उसमें इफेक्टिव है, क्या ये हेयर थिनिंग प्रोसेस को रोक सकता है। तो ये जो सवाल है इन सबको हम एक एक करके इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और चेक करेंगे कि क्या ये वाकई इफेक्टिव है या नहीं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम ये जानेंगे कि ये ऑयल इफेक्टिव है या नहीं, हमें सबसे पहले जानना है कि hair fall का रीज़न क्या है, तभी हम ये चेक कर पाएंगे कि ये किस रीज़न पर वर्क कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो फ्रेंड्स, hair fall के तो कई सारे रीज़न हैं, कई तरीके से, कई वजह से हमारा hair fall हो सकता है, जिसमें से जो मेन कारण है वो है DHT hormone, genetic hair loss जो है डीएचटी हार्मोन की वजह से होता है, जिसमें हेयर जो है वो धीरे धीरे थिन आउट होने लगता है। ऐसा नहीं कि जो हेयर है वही हेयर थिन होगा, वो हेयर गिरेगा, नेक्स्ट टाइम वापस ग्रो होगा वहाँ पर, तो वो पहले के मुकाबले और पतला होगा और पहले के मुकाबले ज़्यादा लंबा नहीं होगा। फिर वो दो से छः साल तक ग्रो होने के बाद वापस से गिर जाएगा, फिर वापस से न्यू हेयर आएगा वहाँ पर, वो पहले के मुकाबले और पतला होगा और पहले के मुकाबले और ज़्यादा लंबा नहीं होगा। ऐसे ऐसे करते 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 यहाँ पर हेयर खाली दिखने लगता है, हेयर थिन होने लगता है। इसके अलावा अदर जो रीज़न है वो indigestion, lack of nutrition, lack of sleep, stress, या फिर शरीर में कोई भी चेंजेस आए, कोई भी अगर आपके शरीर में बीमारी हो तो उस वजह से भी hair fall हो सकता है, जो कि टेम्पोररी है। मीन्स अगर आपको उसको ट्रीट कर लेते हैं, ठीक कर लेते हैं, तो हेयर ऑटोमेटिकली रीग्रो होने लगता है। तो अब हमें चेक करना है कि ये जो hair oil है, क्या ये जेनेटिक hair loss इश्यूज को रिजॉल्व कर सकता है, क्या ये हेयर थिनिंग प्रोसेस को रोक सकता है, क्या ये ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव कर सकता है कि नहीं कर सकता है। तो कंपनी का दावा है कि इसमें डेढ़ सौ से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स एडेड है, तब जाके ये ऑयल बना है, हैंडमेड ऑयल है, हंड्रेड एम एल की बॉटल है, मतलब एक बॉटल में हंड्रेड एम एल का ऑयल है, जो कि लगभग पाँच सौ से छः सौ रुपये का आपको पड़ेगा। और ये Ayurveda redefined multi speciality hospital and research centre से सर्टिफाइड है कि ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है hair fall को कंट्रोल करने में और hair regrowth में, ऐसा कंपनी का मानना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने इसके इंग्रेडिएंट्स लिस्ट चेक किया है, तो ये वही सब इंग्रेडिएंट्स है जो अदर hair oil में भी यूज़ होता है, जैसे कि इंदुलेखा, केश कांति, केश किंग और अदर जो herbal hair oil है वो सब में भी ये सब यूज़ हुआ है। हाँ, इसमें ज़्यादा यूज़ हुआ है, डेढ़ सौ से ज़्यादा, और बाकी जो ऑयल है किसी में सिक्सटी, किसी में सेवेंटी, किसी में फिफ्टी, किसी में थर्टी इंग्रेडिएंट्स एडेड है, लेकिन ऑलमोस्ट जो भी इसमें एडेड है वही सब अदर ऑयल में एडेड था पहले से। अब मेरा सवाल आपसे है, अगर आपने इंदुलेखा hair oil लगाया है, यूज़ किया है, या फिर केश कांति या फिर केश किंग या फिर अदर जो hair oil है वो सब अगर आपने यूज़ किया है, क्या आपको उनसे रिजल्ट मिला है? मेरा सवाल आपसे ये है। अगर नहीं तो इसमें भी आपको, आपके पास आंसर छिपा हुआ है, बिकॉज इसमें अलग से कुछ न्यू नहीं है। यस, इसमें इंग्रेडिएंट्स ज़्यादा ऐड किया हुआ है, स्पेशली जो खाने वाले सीड्स है वो इसमें ज़्यादातर ऐड किया गया है, जैसे कि pumpkin seeds, saw palmetto, then hemp seeds, poppy seeds, sesame seeds, then almond, halim seeds, hazelnut, ये जितने भी खाने वाले सीड्स है, ग्रेप सीड्स, अनारदाना, ये सब इसमें यूज़ किया गया। इसके अलावा lemon grass, wheat grass, then lavender, bhringraj, shikakai, ये सब इसमें यूज़ किया गया है। तो जहाँ तक मैंने ऑब्जर्व किया, जो मेरा ओपिनियन है, ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स पहले भी और अदर ऑयल में यूज़ किया गया और जो खाने के जो सीड्स वगैरह है जो इसमें यूज़ किया गया, मेरा मानना है कि वो लगाने से बेटर है कि खाना सही रहता है, जिससे कि आपको न्यूट्रिएंट्स मिले। फ्रेंड्स, मेरा आपसे एक सवाल है, अगर आपको प्यास लगी और मैं बोलूँ आप दिन भर स्विमिंग कीजिए लेकिन पानी नहीं पीना है, तो क्या आपकी प्यास बुझेगी? नहीं, राइट? या फिर अगर मैं आपको एक टैंक में छोड़ देता हूँ जिसमें 10-12 तरह के फ्रूट्स के जूस हो, उसमें अदर जो भी फूड है उसके जूसेस हो, और मैं आपको बोल दूँ दिन भर आपको तैरना है लेकिन आप वो पीना नहीं है, तो क्या वो फ्रूट जूसेस के जो न्यूट्रिएंट्स है, बाकी अदर फूड्स के जो न्यूट्रिएंट्स, वो क्या आपके शरीर में एब्जॉर्ब होंगे? नहीं होंगे, राइट? आपके शरीर उस चीज़ को एंटर करने नहीं देगा, वो पेनिट्रेट करने नहीं देगा। तो इस ऑयल में जितने भी सारे सीड्स वगैरह या फिर जो नेचुरल एक्सट्रैक्ट्स यूज़ किया गया, मेरे ओपिनियन से ये कोई काम का नहीं है, लगाने से वो एब्जॉर्ब नहीं होगा। इसमें ऐसे न्यूट्रिएंट्स कुछ नहीं है जो आपके हेयर को न्यूट्रिएंट्स पहुंचा सके। रहा सवाल एब्जॉर्ब का, जैसे कि मैंने बताया कि हमारा शरीर हर किसी चीज़ को ऐसे ही अंदर एब्जॉर्ब होने नहीं देता है, कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ता है, जैसे कि अल्कोहल बेस या कोई और बेस होता है जो कि ये सारे चीज़ को एब्जॉर्ब करवाता है, तब जाके वो काम करता है, अदरवाइज ऐसे ही एब्जॉर्ब नहीं हो जाता है। तो जो कुछ लिस्ट मैंने इसमें देखा है उसमें तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स उसको पेनिट्रेट करवा सके। हाँ, अगर कंपनी किसी चीज़ को हाइड करना चाहती है कि जैसे कि पेटेंट है उनका, वो रिवील नहीं करना चाहती है, तो वो बात अलग है। अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि ये जो इंग्रेडिएंट्स इसमें मौजूद है वो ज़्यादा जाके काम करे, और इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो ब्लड सर्कुलेशन करवाए। मेरा मानना है कि ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें ऐड करने से ऐसा नहीं कि है कि वो आपका hair fall को कंट्रोल कर लेगा या फिर न्यू हेयर को रीग्रो करवा देगा या फिर हेयर थिनिंग प्रोसेस को रोक देगा। कहता है ना कि सौ सोनार की एक लोहार की, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि वो अकेला ही काफ़ी ऐड करने से, जैसे कि क्लिनिकली जो रिसर्च हुआ है वो है रिडेंसिल, प्रोकैपिल, जो कि नेचुरल की मैं बात कर रहा हूँ, रिडेंसिल, प्रोकैपिल, देन एनागेन, कोपेक्सिल वगैरह जो है ये इफेक्टिव है। अगर कहीं ना कहीं ये इन ऑयल में एडेड होता तो मैं बोल सकता हूँ कि हाँ ये इफेक्टिव है।
तो ये दो चार चीज़ें ही काफ़ी, ऐसा नहीं कि हज़ारों चीज़ आप ऐड कर दो तो वो इफेक्टिव हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सौ सोनार की एक लोहार की वाली जैसे बात है, तो ये डेढ़ सौ इंग्रेडिएंट्स ऐड करने से बेटर है कि अगर इसमें रेडेंसिल या फिर प्रोकैपिल ऐड कर देते हैं तो कहीं ना कहीं ये इफेक्टिव होता, वो भी थ्री परसेंट, कम से कम थ्री परसेंट या उससे ज़्यादा। अगर पाँच परसेंट है तो और बेटर रिजल्ट मिल सकता है, लेकिन एक सर्टेन हेयर स्टेज, आपका जो स्टेज है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स, कुछ लोग बोलेंगे कि भाई मैंने लगाया, मेरा hair fall कंट्रोल हुआ, तो मैं एक बात आपको बता दूं, जो hair fall कंट्रोल हुआ है ना वो ऑटोमेटिक होता है। आप इसको यूज़ करें या ना, बात सिर्फ avimee hair oil का नहीं है, कोई भी hair oil अगर आप नहीं भी लगाते हैं hair fall जो है वो ऑटोमेटिक कंट्रोल होता है, क्योंकि hair growth एक साइकिल है। आप समझिए, जितने भी सिंगल सिंगल हेयर है सबका एक एज लिमिट है, दो से छः साल, जिसे एनाजन फेज बोलते हैं, जब हेयर लंबा होता रहता है, ग्रो होता रहता है, ग्रो होता रहता है। उसके बाद कैटाजन फेज आता है, फिर टीलोजन फेज। तो जो हेयर आपके गिर रहे हैं वो सारे के सारे टीलोजन फेज वाले हैं। तो आज जो दो से छः साल वाले हेयर हो गए वो आज गिर रहे हैं टीलोजन फेज वाले, ताकि वहां पर न्यू हेयर आ सके। मीन्स एनाजन फेज स्टार्ट होता है, वो अगे, अगले दो से छः साल तक ग्रो होता रहेगा, वो गिरेगा नहीं। कल जो हेयर गिर रहा है वो वो वाले हेयर हैं जिनके कल दो से छः साल के बीच का एज कंप्लीट होगा। तो ऐसे ऐसे करते करते जो डेली के बोलते हैं ना कि सौ हेयर गिरना नॉर्मल है, तो ये जो डेली सौ गिरते हैं ये वही हेयर है जिनका एज दो से छः साल कंप्लीट हो जाता है, ताकि वो गिर जाए, उसके जगह न्यू हेयर वापस आ सके और अगले दो से छः साल तक ग्रो हो सके। ये सिलसिला जीवन भर चलेगा। तो जिन लोगों को आप देखते हैं ना कि साठ सत्तर साल के हो गए, उनके हेयर एक भी नहीं गिरे, गंजापन नहीं आया, तो ऐसा नहीं है कि उनके हेयर नहीं गिरते, उनके भी डेली चालीस पचास हेयर गिरते हैं और वो वापस आता है। फर्क इतना है कि उनका हेयर थिन नहीं हो रहा है। जो गंजापन आप देखते हैं जेनेटिक इशू है, वो हेयर थिनिंग प्रोसेस होता है। डीएचटी हार्मोन क्या करता है, हेयर फॉलिकल को धीरे धीरे श्रिंक करता है। तो जब तक आपके सर में हेयर फॉलिकल है आपका हेयर ग्रो होता रहेगा, बस आपको उसको थिन होने नहीं देना है। डीएचटी उसको थिन होने दे, थिन करने लगता है। तो होता क्या क्या है, जैसे आपका हेयर गिरा, नेक्स्ट टाइम जब हेयर आएगा पहले के मुकाबले और पतला होगा और ज़्यादा लंबा नहीं होगा, फिर वो दो से छः साल तक ग्रो होता रहेगा, जैसे तैसे करके वापस से गिरेगा, वापस आएगा, लेकिन पहले के मुकाबले में और पतला होगा, क्योंकि हेयर फॉलिकल धीरे धीरे श्रिंक हो रहा है डीएचटी की वजह से। तो जिनको आप गंजापन देखते हैं, देखेंगे उनके सर पे बाल तो है लेकिन पीछे हेल्दी है, क्योंकि वो मोटे हैं, उधर का हेयर फॉलिकल श्रिंक नहीं हुआ है और यहाँ पर हेयर फॉलिकल श्रिंक हो रहा है, इसलिए रुए जैसे बाल दिखते हैं, राइट। वो कुछ टाइम बाद वापस से गिरेंगे, पहले के मुकाबले और पतले होंगे। तो हमें हेयर थिनिंग प्रोसेस को रोकना है। बाकी जो आपका hair fall कंट्रोल हो रहा है ये ऑटोमेटिक है। जैसे कि मैंने बताया कि एनाजन फेज से टीलोजन फेज में आया, वो गिर रहा है, तो आपका हर साल ऐसा आएगा जब बहुत ज़्यादा हेयर शेड होगा एंड then उसके बाद वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल होगा, चाहे आप कुछ लगाए या ना लगाए। एंड then daily बीस तीस चालीस पचास ऐसे गिरते रहेंगे, जो कि एब्सोल्युटली नॉर्मल है। जिंदगी भर चलता रहेगा जब तक आपके सर में हेयर फॉलिकल बचा है।
तो ये आप सोचते हैं ना कि अरे मेरा बहुत ज़्यादा शेड हो रहा था, गिर रहा था, मैंने ये ऑयल लगाया, एक्स वाई जी ऑयल लगाया, इसको लगाने से कंट्रोल हुआ, उससे कंट्रोल नहीं हुआ। वो नहीं भी लगाता तो एक डेढ़ महीने बाद ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाता। जैसे कि अभी मेरे लास्ट एक डेढ़ महीने से चल रहा था, बहुत ज़्यादा शेड हो रहा था, अभी बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, अभी सिर्फ बीस तीस बीस तीस ही हो रहा है, बीच में डेढ़ सौ हो रहा था, तो मैं तो कुछ नहीं लगा रहा हूँ, सिर्फ बालाएं ये सब कर रहा हूँ। तो मेरे अकॉर्डिंग इसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। नॉट ओनली avimee, मैं avimee के खिलाफ नहीं हूँ, रेगुलर यूज़ करना ऐसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका हेयर थिनिंग स्टार्ट हो रहा है, लेकिन आपको लग रहा है कि पहले के मुकाबले आपके हेयर पतले होने लग रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप ऐसा सॉल्यूशन देखिए जिसमें रेडेंसिल हो या फिर प्रोकैपिल हो, दोनों कॉम्बिनेशन हो, थ्री परसेंट या उससे ज़्यादा हो। अगर इस ऑयल में ये सब यूज़ होता तो मैं बोल सकता था कि हाँ आप यूज़ कर सकते हैं, बेटर है। आप एक चीज़ और नोट कीजिए, अब डॉक्टर के पास जाएंगे ना तो डॉक्टर आपको क्या देंगे, मिनॉक्सिडिल देंगे, चलिए वो दवाई है। नेचुरल की अगर बात करें तो वो क्या देंगे, रेडेंसिल या प्रोकैपिल वाले सीरम देंगे जो क्लिनिकली टेस्टेड है, जो इफेक्टिव है। अब कुछ लोग बोलेंगे डॉक्टर कमीशन खा रहे, तो कमीशन खा रहे तो भाई ऑयल से भी तो खा सकते हैं ना, ऑयल वाले कंपनी से भी तो खा सकते हैं, उनसे भी ले सकते हैं, राइट। वो क्यों प्रमोट नहीं करें? चलिए डॉक्टर का छोड़िए, आप देखिए जितने भी दवाई बनाने वाली कंपनी है उनको तो बिजनेस करना है, राइट। तो जैसे कि सिप्ला देख लीजिए या फिर इंटास देख लीजिए या फिर आप डॉक्टर रेड्डीज को देख लीजिए, ये मिनॉक्सिडिल के अलावा सीरम भी बना रहे हैं, मतलब नेचुरल जो लोशन है वो भी तो बना रहे हैं, लेकिन कौन सा बना रहे हैं जिसमें रिडेंसिल हो, प्रोकैपिल हो, अनागेन हो, ये सब वाले बना रहे हैं, ना कि ये ऑयल। उनको बिजनेस करना है तो वो तो ये ऑयल भी बना सकते थे, भृंगराज आंवला वाले ऑयल बना सकते थे, लेकिन उनको भी पता है कि ये इफेक्टिव नहीं है, क्लिनिकल ट्रायल हुआ है लेकिन ऐसा कुछ रिजल्ट शो नहीं हुआ है, राइट। तो ये वह सब वो सब नहीं बनाते, वो कौन सा बना रहे हैं जो क्लिनिकली टेस्टेड है, जैसे कि रिडेंसिल, प्रोकैपिल, ये सब बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स, गंजापन ऑलरेडी दिखने लगा है, जेनेटिक इश्यूज आपको है, हेयर थिनिंग, आपके हेयर थिन आउट होने लगे हैं, तो प्लीज़ डॉक्टर के पास जाइए, जो वो प्रिस्क्राइब करें उसके अकॉर्डिंग आप ट्रीटमेंट लीजिए, आपका हेयर बच सकता है। बाकी फालतू के मार्केटिंग पे आप मत जाइए, आपको लॉजिकली सोचना है। आपको अगर हेयर को बचाना है तो प्लीज़ एक्सरसाइज कीजिए। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड रहें, हर एक चीज़ प्रोडक्ट के ऊपर काम नहीं करता। कोई भी प्रोडक्ट लगा रहा है वो ज़्यादा इफेक्टिव है, उसके लिए आपको ज़रूरी कि खुद से मेहनत करें। तो रेगुलर बालायाम कीजिए, योग कीजिए, एक्सरसाइजेस कीजिए, जिससे पूरे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन हो। ब्लड सर्कुलेशन होगा तभी जो भी आप खाएंगे उसमें से जो न्यूट्रिएंट्स है वो आपके हेयर तक या पूरे शरीर तक पहुंचेगा और हेयर को न्यूट्रिशन ऑक्सीजन मिलेगा तो आपके हेयर फॉलिकल श्रिंक नहीं होंगे। और रहा सवाल ये जो pumpkin seeds, saw palmetto, halim seeds, hemp seeds, ये जितने भी सीड्स है, इनको लगाने के बजाय खाने में ज़्यादा बेटर होगा, उनमें से आपको न्यूट्रिएंट्स मिलेगा, not only for your hair बल्कि आपके आईज, स्किन हेल्थ, ओवरऑल पूरे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट काम करेगा। फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। मुझे जो समझाना था, जो बताना था वो मैं बता चुका हूँ। बाकी आप समझदार है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए genuine tips के साथ। धन्यवाद।